अगर इस साल आपके घर में कोई भी मांगलिक कार्य हुआ है तो क्या उस साल पितरों को तर्पण देना चाहिए या नहीं? इस बात में कितनी सच्चाई है, देना सही है या गलत, जानेंगे इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारी वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। तो देखिए दोस्तों, जैसे कि अगर इस साल आपके घर में किसी भी प्रकार का अगर मांगलिक कार्य हुआ है, मांगलिक कार्य में देखिए बहुत कुछ आता है, जैसे कि शादी ब्याह, छेका बरछिया, मतलब उसको सगाई बोलते हैं, जिसे सगाई वगैरह हुआ है, या फिर गृह प्रवेश हुआ है, मुंडन हुआ है, जनेऊ वगैरह का जो संस्कार होता है, रस्म होता है, वो सब अगर हुआ है तो आपके घर में एक तरह से ये मांगलिक कार्य हुआ, तो ऐसे में आप इस साल तर्पण कर सकते हैं कि नहीं अपने पितरों को। तो यही आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। तो देखिए, हमारे यहाँ क्या है कि किसी भी प्रकार का अगर मतलब शादी ब्याह ही होता है तो सबसे पहले हमारे यहाँ पितरों को ही न्योता दिया जाता है, पितरों को ही निमंत्रण दिया जाता है। कार्ड हम पितरों को चढ़ाते हैं और उनसे हम उनकी विधिवत पूजा करके और सबसे पहले हम उनसे यही प्रार्थना करते हैं कि जो हमारे घर का कार्य है, मांगलिक कार्य है, शुभ कार्य है, वो अच्छे से पूरी हो जाए, बिना किसी बाधा के, बिना किसी विघ्न के। तो इस प्रकार से सबसे पहले तो हम पितरों को ही याद करते हैं, पितरों की ही पूजा करते हैं। और देखिए, पितरों का पूजा करना ज़रूरी भी है क्योंकि वो उस घर के पूर्वज हैं, पितर हैं, तो सबसे पहले उन्हें खुश करना चाहिए। अगर उनका आशीर्वाद रहा तो सब कुछ अच्छे से हो जाता है।
बहुत
बहुत सारे दोस्तों हिंदू धर्म के जो लोग हैं वो इस बात को मानते हैं, अपने शास्त्रों में भी पढ़ा होगा कि मातृ देवो भव पितृ देवो भव। इसका मतलब यही है कि जो माता पिता होते हैं उनके जैसा कोई देव नहीं होता है, वो देव की तुल्य होते हैं। और जब हम अपने माता पिता को अगर खुश रखते हैं, उन्हें संतुष्ट रखते हैं, तो वो खुश रहते हैं, तो हमें आशीर्वाद देते हैं और उनके आशीर्वाद से हमारे जीवन में सुख, समृद्धि, वैभव सब चीज़ का आगमन होता है। स्वास्थ्य भी ठीक रहता है, खुशहाल रहता है आदमी। तो इस प्रकार से पितरों को खुश रखना बहुत ज़रूरी है।
और अगर आपके घर में किसी प्रकार का अगर पितृदोष है, सोचिए पितृदोष इतना बड़ा दोष होता है कि अगर आपके घर पे लग जाए, मतलब अगर आपके पितृ आपसे नाखुश हैं तो आपके घर में बहुत संकट आएगी, बहुत तरह का कलेश होगा, स्वास्थ्य संबंधी बहुत सारी बीमारियां होंगी, मतलब आप किसी भी प्रकार से खुश नहीं रह पाएंगे, आप मतलब तिनके तिनके के लिए मोहताज हो जाएंगे, ऐसा हाल हो जाता है अगर घर में पितृदोष होता है तो। इसलिए पितरों को खुश रखना बहुत ज़रूरी है। और देखिए, पितृपक्ष जब शुरू होता है तो पितरों पितरों का तर्पण, श्राद्ध, पिंडदान वगैरह किया जाता है, विधि विधान से लोग करते हैं अपने पितरों के लिए। तो इस टाइम पे तर्पण करने से पितरों को तृप्ति मिलती है और वो आशीर्वाद दे के जाते हैं। तो जो मांगलिक कार्य वगैरह है, अगर आपके घर में उस साल मांगलिक कार्य वगैरह हुए हैं तो उस साल पितरों का तर्पण करना चाहिए नहीं। देखिए, बहुत सारे लोग ऐसा मानते हैं कि जिस साल शादी ब्याह वगैरह हुआ है, कोई भी इस तरीके का मांगलिक कार्य हुआ है, तो उस साल वो लोग पितृपक्ष में पितरों का तर्पण नहीं करते हैं, क्योंकि इस चीज़ को वो लोग अशुभ मानते हैं। हालांकि इसे अशुभ मानना नहीं चाहिए। एक तरह से श्राद्ध जो है, किसी की भी मृत्यु होती है तो एक साल बाद श्राद्ध होता है।
और उस साल ना तो कोई व्रत किया जाता है, ना कोई तीज त्यौहार और ना ही दीपावली मनाई जाती है। किसी भी तरीके का घर में तीज त्यौहार नहीं मनाया जाता है और ना ही उस साल किसी भी तरीके का मांगलिक कार्य किया जाता है, क्योंकि उस साल को लोग अशुद्ध मानते हैं। जिस साल उनके किसी भी प्रियजनों की मृत्यु हुई होती है उस साल को लोग अशुद्ध मानते हैं, तो इसलिए वो उस साल में श्राद्ध भी नहीं करते हैं, क्योंकि जिस साल किसी की मृत्यु होती है तो उस साल श्राद्ध भी नहीं किया जाता है। तो इस प्रकार से, क्योंकि जो श्राद्ध है वो एक साल बाद किया जाता है और जो लोग मर चुके हैं उनको श्रद्धांजलि देने के लिए उत्सव के रूप में मनाया जाता है और श्राद्ध को कभी भी अशुभ नहीं मानना चाहिए। श्राद्ध को एक तरह से शुभ उत्सव के रूप में मनाया जाता है। पितरों का उसमें हम पूजा पाठ करते हैं, उनके लिए श्राद्ध कर्म करते हैं, तो वो एक तरह से उत्सव हो गया। तो इसलिए अशुभ नहीं माना जाता, इसे शुभ मानना चाहिए, क्योंकि ये शुभ कार्यों में ही आता है। ठीक है, तो देखिए पितृ जो हैं वो पितृपक्ष में ही पूजे जाते हैं और पितृपक्ष साल में एक ही बार आता है। अश्विन मास के कृष्ण पक्ष में पड़ता है पितृपक्ष और इसमें पितरों की पूजा जरूरी करनी चाहिए। अगर कोई पितरों का इस टाइम पे अगर तर्पण नहीं करता है, उनके लिए श्राद्ध मतलब उनको पानी नहीं देता है, जल नहीं देता है पितरों के नाम से, तो एक तरह से जो उनके पितर हैं वो नाखुश होते हैं, इससे वो असंतुष्ट होते हैं। और जब पितर असंतुष्ट होंगे आपके सेवा भाव से, तो वो एक तरह से आपके घर पे श्राप लगता है, वही आपके घर पे उसका दुष्प्रभाव पड़ता है और वही एक तरह से पितृदोष हो जाता है। पितृदोष इसको मान के चलिए, तो वही एक तरह से पितृदोष लगता है। इसलिए अगर आपके घर में मांगलिक कार्य हुआ भी है तो ऐसे में आपको अपने पितृपक्ष के टाइम पे पितरों को तर्पण और श्राद्ध जो भी आप जल वगैरह पानी वगैरह देना है वो ज़रूर ही करना चाहिए। इससे जो है आपके पितृ खुश होते हैं और ये बहुत ही हर्षोल्लास के साथ अपने पितरों के लिए आपको तर्पण वगैरह करना चाहिए। बहुत ही खुशी से पितृपक्ष का जो समय होता है उस टाइम पे आप कोई भी दूसरा कार्य ना करें। कोई भी, जैसे कहते हैं लोग कि शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, देखिए शुभ कार्य करने से आपके पितर नाखुश नहीं होंगे। उनको बस इस चीज़ से मतलब है कि आप जो है ये पंद्रह दिन, ये सोलह सत्रह दिन का जो समय होता है वो उनको समर्पित करें, उनका ध्यान करें, उनके लिए श्राद्ध कर्म करें। तो इससे आपके पितृ जो हैं वो खुश होते हैं। और पितृ जो हैं उनको खुश करने के लिए सबसे पहला चीज़ होता है आपको अन्न का दान और वस्त्र का दान ज़रूर ही करना चाहिए। तो अन्न और वस्त्र का दान इस टाइम पे आप ज़रूर करें और साथ में अपने पितरों को जल ज़रूर दें। तो तर्पण करें, यानी कि तर्पण करें, सिंपल से आप घर में भी तर्पण कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करनी चाहिए।